इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राग है तो कहीं धुआ धुआ धुआ? क्यूं कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुए को क्यूं छेलता? हो गई परताश्त की अब इंतहा, बुझे सिगरेट पीडी दिखे जलती जहां, पबलिक प्लेस पर सिगरेट भी ना मना है, उल धुम्रपान ना करें, ना करने दें, धुम्रपान पढ़ेगा महेंगा, खुशी कौन नहीं चाहता, लेकिन किस कीमत पर? धुम्रपान महेंगा पढ़ता है, धुम्रपान आपके लिए हानिकारक है, और आपके चाने वालों के लिए भी, धुम्रपान पढ़ेगा महेंगा. खाली खाली क्यों कड़े हो आने जाने वाले रस्ते पे जंडे लगा दिये ना अपने अहां लगा यह इस कागस पली के सारे आइटम आगये ना आगे शब देखके बताएं चार-पांट परटी बाननी है जंडे का खंबा लगाना है बड़े मालिक का अभी तक पता जल्दी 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 अरे लाओ हमा लगा दो आराम से अब यह लिए जीरे अराम से अब निक्टी ठीक कर से गाला कि देखो समाल करके पंडी जी आप शिरू कि जीए अब शिरू कि यह लिए सब कुछ ठीक डंग से हो गया है उस वसुली का क्या हुआ आज हो जाएगा भाई जल्दी खत्म करके मुझे हिसाब देना है अब मैं चलता हूं ठीक है जी ठीक है मालिक मालिक पास साल से आपने मुझे चंदा नहीं लिया मालिक इस साल ले लिजे मैं भी शामील होडाऊंगा जो सजा देंगे मन्जूर है मैं चोड़ दीजिए उसने अंजाने में बोल दिया आप बड़े हैं आप उसे माफ करने के लिए घर गिरवी रख दो या पेच दो लेकिन काम किसी भी हाल में होना ही चाहिए काम की बजाए कमीटी बनाकर पैसा वसुलो और अपना पेट भरो यही कहा था नहीं साद्मिन है आज इसने कहा है कल कोई और कहेगा फिर किस लिए यह कमीटी सोसाइटी और संस्था है कुछ भी करो लेकिन मुझे माफ कर दो मैं और लोगों की तरह दर्शन करूंगा और अगर चंदा मांगे तो दे दूंगा ऐसा क्यों सुनो कोई भी बनाने की शुरुवात करें उससे कुछ फर्क परता है क्या मंदिर बनना जादा महतोपूर्ण है मैं चलता हूं नमस्ते शिवा निकालो जल्दी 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 ज अब मालिक नाराज होकर चले गया अरे नहीं लेंगे तो हम रख लेते हट वे हट क्यों भाई मंदिर में हम आए पूजा आमने की भाई को लाकर सारी मेनत हमने की हमें ही जाना चाहिए तुम क्यों जबर्दस्ति कर रहे हो मैंने क्या किया है वह उसकी वकालत करके तुमको क बात ऐसा करने वाले में नहीं है एक बार फैसला कर लिया ना तो आटल रहते हैं जान चली यह तो भी नहीं बदलते चाहें उनकी जान जा या दूसरे की परवान ही करते पर अब क्या करें मुझे पता है अब यह काम एक ही इंसान कर सकता है वो कौन है यह लगता है बारिश होने वाली है जल्दे से सारी मिर्ची उठा लो आज कॉश्र ना देते बारिश में सरुन भीगेगी पागल है तु मेरी बिटी बारिश में नहीं भीगेगी बारिश होते ही वह वहां से भाग आएगी सब उठा के घर में रख दो बारिश हो पुठ आपके धर्मे रख्टो पच्च जरा उधर के देखो एक फूत मिनी पड़ी एक फूत मिनी पड़ी छोड़ मुझे छोड़ ना पिताजी क्या जूश पिताजी आज तो कचप हो गया बारिश मेरा पीछा करती हुए आ रहे थी मैं कहीं भीगन जाओ इसके के भाग भाग कर आती थी वारिख मेरा पीछा करें थी एक उन्न टेंशन बारिश से बशने के लिए भागते भागते एक बहुत दे सर के ऊपर पड़े भी ना मैं एक गव से घर के अंदर आ गई अगर बेटी किसकी है सीता राम की देखा कैसी है मेरी बेटी अगर बेगी नहीं तो आपकी लड़की बीगी होती तो मेरी लड़की अच्छा जाओ एक मेरी पिताजी की मैं बहुत प्यारी हूँ ना कुछ भी कहूंगे तो वो मान लेंगे यह सच है लेकिन जू बात मेयरे पिताजी को पसंद नहीं उस विश्य पर मैं उनसे बात नहीं कर सकते पर बात तो सुनो महरबानी करके मशबूर मत करिये जो बात मेरे पिताजी को पसंद नहीं उस बात Didn ga यह हमेरे नहीं कह सकते को मुझे माफ करते एरे यह क्या अभी तक सुरश का कोई पता नहीं आजाएगा माना हर साल त्यु रुपती जाने कि लिए दिन में हजारों बार बोले निकिन आयेगा नहीं अएसा भी ऐसा ही लगता है ऐसा उसका कउन सा जरूरी काम आ गया हाँ उसके कौन से नाति रिष्टेदार है अकेली तो रहता है आना चाहिए न चाहिए न जी यह तो क्या बात कर रही है हाँ क्या हो मेरा कोई नहीं इसी बात से उसे भी असोस है हमें उसके रिष्टेदार है तू भी नो ची ओके सॉरी मा ठीक है सुनिए टिकेट कहा है। मैंने उसे समाल कर रखा है मा। अच्छा, हम लोगों के पास बैग रखके वो कहाँ चला गया। नहीं मा, वो ड्राइवर को कार दे के जल्दी आ जाएगा। मैंने उसे कहा है, चिंता पत करो। अच्छा, ये तूने ही उसे कहा होगा। तो भी न, एक तो टाइम हो गया है, और गारे भी चलने वाली है। सुरेश ने वादा किया है कि वो आजाएगा मा। जरूर आएगा वो। नहीं मा, सुरेश नहीं आएगा। उसने मुझसे प्रॉमिस नहीं किया था। छड़ो, जरूर आएगा। नहीं आएगा, आएगा, नहीं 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 आ इब Kaat टारी टारी आड़ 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 येवर, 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 माई नेम इस क्यारोलीना काली येवर, कालीना मुझ बे तु अपना निशाना लगा धक, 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 कैरोलीना रंबानीना सीने से कैसे लगाऊ बता कम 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 तुद्र कम पार्ट में खुबसूरा सी लड़की है देखो जहाँ क्या पटा का है वो कनाटन माल हो जब से देखा उसे दिल खायल हुआ मुझ में तु अपना निशाना लगा सीने से कैसे लगाऊं बता कैरोलीना रुबानीना जब से में ने देखा तुझ में तो ही गया हुँ तु ये जान ले ये जान ले मीठी छूरी तुदी को करती है घायल जरा ये मान ले ये मान ले तेरे जैसी लड़की नहीं जहां में घुंडा मैंने तुझ को कहां कहां में जाने जाना जाने जाना तरके तुझ से ही इसहार नहीं किया जाने जाना मैंने कुझ से ही प्यार किया खाता हूँ मैं कसम ये तेरे बाजू रहके छुने की हमत में ही गीती जाने मन पर तुझ शायद लखने नहीं अब ना तुझ छोड़ू रहू तेरे साथ में हर दम बाहों में तिज को भर लू बना लो सनम कि गजु. की बिल्स. नने जाने लो सन भाजू ब्लीजम के हमता उर्म चुझ भाज़ू बन्चवी तुरुदार है.. सुपेटेस परप में प्रुम्च्वाच्वूम्मेन, रिखने लिखने ह МУ के बन्चने अभी सिर्चे हों, जौने करें मैं macam vag gland, उन्मत नहीं है तो फे चुमा नहीं है तो तु ये मान ले, ये मान ले अब न में घब रहूं, अब न में शर्माओं ये जान ले, ये जान ले तेरे प्यार का नशा दिल में समा गया, दिल को मेरे सनम भागया, तु ये कैरोलीना, कैरोलीना तुझे देख लड़के तेरे आशिक हो जाए तेरे फिन चैन अब नीन नहीं आए कैदो लीना, कैदो लीना तेरे बाजू रहके छुने की हिम्मत नहीं कीती जाने मन पर तू शायद लखने नहीं रो मुझे तू अपना निशाना लगा सीने से कैसे लगाओं बता कम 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 तुदा कमपार्टमेंट हो बुशूरा से लड़की है देखाओ जहाँ क्या पटाका है वो टना टनमाल है जब से देखा उसे दिल खायल हुआ कैरोलीना कैरोलीना कम तुमा लगाँ आए लव यू जाए आए लगाँ आए आए आराम से बच्चो आराम से निकल लेगा आजो बच्चो दादा जी पिछले साल देखा था तब तो ठीक ठाक थे अब तो पेट काफी खूल गया लगता जोवा बच्चे देख रही हो कैसी बाग कर रहा है प्रमिला कैसी हो बच्ची दादी मा को क्या हो गया पिछले साल तो बहतर किलो की थी इस साल बाहर बें किलो की हो गई है क्या बेटी दो दिन पहले ही आ जाना चाहिए अहां लगे टिकेट नहीं मिल रही जी चलो चलो क्या बताओं तुम्हारे दादा जी एक हफते पहले से ही तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं तुम सबको मंदिर के दर्शन करवाने के लिए उनके मन में बहुत यूक्सा है उनको बहुत मजाएगा सुरेश अरे वहीं क्यों खड़ा हो गया आजा अरे सुरी यार सबसे मिलने की खुशी में तुझे भूल गया सुरी तुम्हारी खुशी में खलल ना पड़े इसलिए दूर खड़ा था बैग राख दो ना वह लोगे ओके पढ़ाई कैसे चल रही है बैटी बस ये आकरी सा सुरेश इसे तिरुपती घुमाने लाया हूं मुझे आश्रवाद दीजे दादा जी सुक्री रहो बेटा सुरेश तुमने मेरे दादा जी से आश्रवाद लिया है अब लगते हैं तुम जिंदगे में बहुत सफल होगे वह सब ठीक है लेकिन इस दादा के लिए तुम क्य जया बच्यारा बच्च्या है और आप उसे सता रहे है कि क्या लाँ है मेरे लिए शरम आनी चाहिए आपको क्या दीजी दादा जीको है तू क्यों सी टाट रही है हैं तु मेरे निग्सा दाट नहीं दाठ रहा है तू सस्क्रोड है वला भाल दूनौ कर देखेंगे तो कैसे चलेगा जल्दी से आप लोग कोई फैसला कीजिए महेंदर सिंग ने नीटा को बेजज़त कर दिया है जान बूच कर गलती की है अब बेज़ज़ती की है तो उसे शादी करनी पड़ेगी अगर नहीं की तो पंचायत को 20,000 रुपे दंड देने पड़ेंगे आप क्या कहते हैं ठीक का ना तुम्हें मन्जूर है यह तो अन्या है जी बेज़ज़ती करने वाले के साथ शादी करूं फिर शादी के बाद वो फिर से मेरे बेज़ज़ती करें तो मुझे यह शादी नहीं कर दी मैं हाथ शुट्टी कर देगा सब्सक्राइब बनके काले दुश्मनों का सर्वनाश हेलाया यह पटक पटक मारे उठा उठा के मारे गिरा गिरा के मारे यह जीर फार डाले हाई दादी ए प्रदेप कैसा है इस प्रदेप तुमारा बेटा बुला रहा है मिल क्या आता हूं हाई जिस फ्राइट से रहा था उसमें थोड़ा प्रॉब्लम हुआ पैट्रोल भराय भी नहीं उड़ा दिये राइट आके बाजू में ही लैंड हो गई वहां से मैं लिफ्ट लेके यहां आ गया इतना क्राउट क्यों इखटा कर लिया है सब लोगों को पेंशन बाट रहे हो क् सिं worthy यूऑर के पास कर ली इनने कहां वकालत पढ़ी था सिनीर लियर्यान होगे प्रेक्स कि हैं मैंने प्रेक्टिस ने कि नए वाले को उससे शादी करनी पड़ेगी और इतना ही नहीं 20,000 रुपए पंचायत को दंड के रुप में देने होंगे शाबास लिटा तुम इस बारे में क्या फिल कर रही है यहां तो महंदर सिंग तुम इस रेप केस के बारे में क्या बोलते हो मेरे जिंदिगी में तो इससे ह होती रहता है तो क्या तुम ही ने इसका रेप किया है पंचायत में फैसला किया कि तुम इस से शादी करोगे नहीं की तो 20,000 रुपए अपरात कादर नभर दुआ साका ओहो बलातकार की सज़ा से बचने के लिए 20,000 रुपए बहर चुका हो अरे रे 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 बुकिंग करवाई है जी छूट जाओगे तो तुम तो दिन रात रे भी करते रहोगे महंदर सिंग से पूरा गाउं धर रहता है महंदर से सब लोग महंदर सिंग को सुधारने के लिए और कोई दूसरा इस गाउं में रे ना कर सके इसके लिए मैं एक फैसला सुनाओ क्या मेरे फैसले में तू टांग मतड़ा मिस्टर सारे पंच कुछ भी हो सारी पबलिक मेरे साथ है इसलिए मेरे फैसले का इंतजार करो देखने में एरो लगता है अपने साथ जुड़ेगा क्या मुझे विलेन ही रहने दो इंग्लिश का एक ही शक्द यो मुझे पसंद नहीं है है इतना नीचे करो और इतना नीचे आप और इतना अपाब को इतना वेला ये क्या कर दिया ना यह कहा कर दिया ना यह गलत किया तुने जब सजा कठोर मिलेगी तभी अपराद कम हो एई गाड़ी रिपेर होगी कि नहीं मालिक लगता है यह ठीक नहीं हो पाएगी हाँ ठीक है बस से जाता हूं मालिक क्या बस से जाएंगे तो क्या पैदल चलके जाओं तुम जल्दी से गाड़ी ठीक कर आँ कर देके हैं मालिक सुरीए यह बस कोयमबर टूर जाएगी यह जाएगी है नमस्ते नमस्ते अरे चोट लगे बेटा माफ कर दो गलती से लगई दक्का देखके कहते हैं वाफ करता कैसे लोग हैं उन्होंने माफ करते तुम्हें आपको क्या पता कि नीचे क्या हुआ है आप च नमस्ते नमस्ते बैठिये आप लोग नमस्ते बैठिये क्या चाचा कैसे हैं आप ठीक हूं मालिक अपनी लड़की की शादी कर रहा हूं आपके घर आकर निमंतरन देना है जरूर आईएगा आप चिंता मत किजिए बहुत अच्छे डग्स होगे हां शुक्रिया हां नमस्त इसलिए कोएम बटूर आयेगा तो पता देंगी ने हाँ है कि जराय साहाली हां आई है कि चाचा जी याप खाईला O a कि अब तो खुश हो गए ना गिर गया मैं नीचे गिर गया खुश हो ना तुम नहीं वो अंजाने मेरा हाथ भी अंजाने में ही लगा था लेकिन तुम्हारा पैर अंजाने में नहीं जान भूच कर मारा गया है मैंने जान भूच के नहीं गिराया मैं जानता हो तुम ऐसा ही कहोगे, लेकिन मैं यह भी जानता हो कि तुम ने जानबुश कर मुझे मारा, बदला लेने के लिए अरे वो तो मैं कपका भूल गया, महर्मानी करके मुझे गलत मा समझे मैं तुम्हें बिल्कुल सही समझ रहा हूँ तुम गलत हो, नहीं मैं, तुम गलत ही हो, गलत हो, वो पुरा ड्रॉर गंदक रखा है, पागल, पागल कहीं का, उस पागल को छोड़ना नहीं चाहिए था, मुझे पिताजी से कहना चाहिए था, वहीं बस में चार थपण मारे होते न, उसे पिताजी से माफ ही मांगनी चाहि हम ठीक है बेटा तुम सही हो कॉलेज का टाइम हो गया है जाओगी थे बगवान बचाले पॉचाले बचाले, बचाले , बचाले बचले, के बचले, मैं रगे नियूज़ी कराँ मैं समयदोясकर ह lt Sachen जब चले, जब चले, जब चले, बचले X Christmas भी समयदोसिन बचले वो चले, जब चले बचले एक चले एपस्के नहीं कि एपसीछ। एपने वित में प्रादादा सब्हुँप पत्द èपन गतनी करता गांवा एभ यह देखो वह से देखो ये काहर में जाने वाले लोग ना पदानें क्या समझतें अरे नहीं सब लोग एक जैसे नहीं होते कभी अच्छे लोग भी मिल जते हैं अरे पेटी महाराणी ये कल के सन टीवी के प्रवचन का अथर है क्या नहीं नहीं मैं रास्ते से आ रही थी तो अभी ये गाड़ी जोर से आई मेरे उपर छीटे गिरेंगे ये सोचकर में डर गई लेकिन एक बूंद भी मेरे उपर गिराए बगर गाड़ी क्रॉस होके चली गई तेखा मैं स्युनिवर्स को देखकर उसने बीना अचीते उड़ा ऐसलो मुशन में कालेली क्या जेंटल्मेन है ऐसले चिला बता यह यह यहां ट्रेपल फोर जेरो इस्क्यूस मी के बीफुजी रही है देख तुझे कही पल में साथ दे थम गई देख तेरी कही जल गये जान ही जम गई दिल मेरा तुझे को देख के मचल गया मन मेरा प्यार मत तेरे पिघल गया क्या हो आप एक मनिटख को है आप कॉन है क्या चाहिए क्या बोल रही है मुझे कुछ भी समझ में आ रहा है और यह शो आपने पहचान नहीं आ क्या बात कर रहें कौन सी कार कौन से छीटे इतनी चल्दी भूल गए आप मुझे हाथ हिला कर गए थे ना मैंने तुमसे कहा ना मैं तुम्हें नहीं जानता क्या किसी अंजान से ऐसे बात करते हैं अच्छे कपड़ों रिस्टैल में किसी को देखा नहीं और कहना शुरू कर क्या सर आप मुझे जानते नहीं वहां मिली थी यहां मिली थी क्या जनाब आप मुझे मजाग कर रहें ना आप सोच रहें मैं वैसी ब्लड की बिल्कुल भी नहीं हूं सची मैं अभी क्या चाहिए आपको सर सच में क्या आपको मैं याद नहीं आ रही हूं कार मेरी कार है उ तो आप क्या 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 बोल रहें अब क्या करना चाहती है थेंक्स बोला है इतना ही ने हाँ बोलो थाउसंस ओफ थेंक्स थाउसंड्स एंग्स और बस उतना ही तो यहां से बहुत बड़ा कमंडीन सान है ताउसेंड्स आप थेंक्स किस सोच में डुबे हुए थे पता है उस लड़की के बारे में ही सोच रहे थे ना कौन मैं वही मेरे बारे में सोचती होगी जूट बोलते हुए अच्छे नहीं लग रहे हो मैं सच कहा रहा हूँ वह मेरे बारे में ही सोचती होगी नहीं तो एटलिस्ट बात तो करती होगी मैं अगर बताऊंगे न तो तुम लग भरोसा नहीं करोगे मेरी आँखों से देखो कि तब ही भरोसा आएगा और पूछोगी वो है कहां पर अरे अरे सुरेश उसे कहां मिले क्या बात की रोज देखता हूँ उसी बस स्टॉप पे फोन करते हुए पलटके देखा तो मेरी तरफ दौरती आ रही थी फेल क्या हुआ मुझे भी बड़ा शॉक लगा सोब के सामने वो मेरे पास ऐसी आ गया जैसे मुझे पहले से जानता हो बिल्कुल करीब आ गया पास में आपके क् पूछे थी गुस्ता कि माफ एक बात पूछना चाहता हूं तो मैंसी ड्रिस्कप पहन होगी सम्टाइम मॉटन कप्डे ये वाच चेन अंगूठी कूलिंग ग्लास मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं मैं बहुत सिंपल हूँ गडगड़ा रहा था अरे पर वो तुम्हारे वो मेरे और करीब आई क्या करने वाला है मुझे ठर लगने लगा अचानक दीवानों की तरह है मुझे आगे बताओ ना तुरंत बाहों में लेके किस करती सच में क्यों पूछा था ना बिल्कुल पूछा था तब वो मुझे ये कहने लगा हमारे गाव में ऐसे ही थैंक्स इंट्रस्टिंगी जुगडी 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 अरे, पता तो लगाओ, काउं ठोल गाए यह तो पहला हो जाओँगा दादा, दादी, डर गाए ना अरे, यह तो अधी कोशन ना यह है यह कर दादा, आरे, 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 यह तो पहला है अरे, यह तो कर दो डौन कि ऐसा लगता है जैसे पूरे घर में फटागे फूटें अरे पदा नहीं किसने फोड़े हैं यह पटाके किसने फोड़ें किसने फोड़ें यह कौशर ले आई है कौशर लिया कौशी कौन है अ 믿 теп लड़की कि यह कोयमत्तोर में रहथी वहीं आई है अहें उसके आने के लिए पटाके हाँ यह पटाके उसी पागल लड़की ने यह हमने हैसं सब उसी ने भौड़ें सामने आ गाई हाँ खुद के लिए फटागे फोड़े वेरी इंट्रेस्टेंग ने ने मुझे नी पकड़ सकती मुझे नी पकड़ सकती अरे गुरू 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 नीलो अरे नेलो चिंटे वाली लड़की रिपल फोर जरो यह मेरा ब्राम है सरचवत हुए जिनी होनी चाहिए अरे अरे व, माई गॉद अरे अर्य क्या ह्ए हुआ क्यों चिलारय हुआ कुछ नि यहां आशानक मेरे यहं यहां अ तुम नहीं ने पतायाar नहीं तुम नहीं मताया ना हें सुरेश यह कारूशलया था नहीं तुम्हारी माने बताया था नमस्त्राइव मैं मैं आता जाओं ड्याथी हुं गया अरे मर गया अतुट बिना सोचय करनों सब्सक्राइन सुना दी अरे पिटा सुरेश फास गाया तू वह दोनों एक दूसरे से मिल गई है निकल ले बस बस मैं डाइट पे हो आट दस दो से मेरी लिमिट है शेंकर हाँ सुरेश कहां जा रहे हो नहीं मैं खा रहा हूं रुको हम क्या तुम्हारा खाना खा लेंगे आहाओ यहां शर्माओ मत सुरेश कवशलया भी अपने जैसी ही है जॉली थाइप भूगत चुका हूं यह क्या है टिफिन बॉक्स में अरी भूल गई करंग जी है माने देगे भेजिए वहां से सुपब थाउजन्स ओफ थैंक्स क्या थाउजन्स ओफ थैंक्स यह सब सुरेश नहीं सिखाया है सुरेश यह सुनकी यह हलत है तो वो कार मेटर सुनेगी तो एक दवी गीता क्या क्या रही हो तुम भी अरे कार मेटर कुछ नहीं है वो साथ छोड़ो यह हवार है बीच की बात है किया टेंशन ले रहे हो सुरेश कोशल अपनी फ्रेंड है क्या है वो करमेटर आरिश हो रही थी रास्ता पानी से भर जुका था कार में हीरो था यही सुरेश पानी चेर के कार पौत स्पीड में जा रही थी आगे लड़की थी तरफ गार एक तरफ लड़की इस लड़की कार लड़की क्या क्या आजा है कार नस्दीक आ गई और वो लड़की टेंशन में आ गई तू पता तू क्या कर दो चूपनी रह सकती एक्जाक पर लिया है करीगी क्या गाड़ी सामने से आ रही है बारिश का पानी भरा हुआ है तो वह हटके खड़ी हो जाएगी जाने उस लूजर ने क्या किया लूजर अप अब लूजर ने क्या और वहां से चली गई उन्होंने मुझे थैंक्स कहा और वहां से चली गई सुरेश उसने थैंक्स कैसे कहा उसी में तो केक है ना किक है हां केक जैसे ही उसने सुरेश को देखा उसे पकड़ने किस कर दिया अरे पापी अपनी आपको बड़ा बनाने के लिए मुझे चूटा कर दिया काशल्या चोड़ना मत अभी से संबल जा शॉक हो गई ना शॉक हो गई शॉक हो गई ऐसे मैं भी शॉक हो गई थी ट्रिपल सीरो तु केया काम से और और क्या वू लूजर्च के पीछे पागलों की घुमने लगी तो यह से देख टी कभी वहां से देख ती कभी आगे से कभी पीछे से जो बू नो बिलकुल पागल हो गही थी ती सुर्च के पीछे मुझे तो लगता है पूरी की पूरी फैमिली ही पागल होगी हलो आप एठिये जी किस किया था ना ये सब खुद को बड़ा साबित करने के लिए कहा था या ये सब होना चाहिए इस इच्छा से कहा था नहीं मजाग में मैंने उससे कह दिया था लेकन उसके लिए मैं सौरी कहता हूं ये ये किस बात के सौरी वस लूजर से सौरी कह रहे हो अरे बहुत पड़ी डिंग मारी थी ना तुमने यहाँ पर तुम कैसे खेल समझ रहे हो दादौजी प्लीज प्लीज वो तो मैंने ऐसे कह नहीं नहीं वह गौड वही करोण रूपे देना तो भी मैं इतना बड़ा जूट ना बोलू अगर भूजी छूट बोलना पड़े या कुए में कुदना पड़े तो मैं कुए में कुदूंगी जूट नहीं बोलूंगे फिर भी वह बात नहीं है अभी प्लिए जुगुट जाव यहां से थालेप जाओ प्रधीप यह क्या हो रहा है मुझे तुम्हारे लिए यह रोट क्लियरिटी ऑप्टिकल से चश्मा लाके दिया है अब क्या बोलती हो दिख रहा है तुम्हें हाँ ठीक है मैं बोर हो रहा हूं मेरा इंटर्टेंडमेंट करो अरे चुपो जा म मेरी मनी पीले पीले जहर का दूद पीके तुमर जा मेरी बेटी अगले जनम में आनात्र पैदा होगी तो धरती मां तुझे स्विकार कर लेगी पिले पिले जहर का दूद पिलाने वाली अब तुझा के सेंट्रल जिल में खाएगी दाल और रोटी मैं देख रहा हूं तेरा बहुत दिन से यही काम चल रहा है बच्चे को स्लो पोईजन दे रही है क्या जहर का दूद पिला के मार डाल मैं तुझे पुलिस में पकडवा द जहर का दूद पिलाने का ही इस मिटी का रिवाज है उसे पाल पोस्कर बढ़ा करके शादी ब्याख करने तक सब कुछ खत्म हो जाता है जाब हो लड़की जाती से इतनी नफरत है आप लोगों को इसी तरह हमारे बुज़ूर्ग सोचे होते तो क्या होता हमें इंद्रा गं प्रणाम किया है आरे मैं तो कहता हूं लड़किया लड़कों से कम नहीं है इतना ही क्यों विजे कांट आई पीएस हो तो वह पुरुष जातिक है छोड़ना भेव फ्लो में निकल गया बेकार में बहस मत कर लड़की के पैदा होने पर जहर का दूद पिलाने का है यहां का गया हो उसे मैं अभी पिला दूँ किया अराम से दिल सकते हो कौन है वो लड़की कितने महीने की है सेवेंटीवन इयर्स ओए ऐसे तो इसी वह पिलाना है अब तुम चुप-चप अमेरिका चले जाओ और हमारे सरपज को फैसला कर दे तो कौन होता है मुझे ऐसा कहने वाल होना एक साउंड आएगा लेकिन वह वहां कैसे जाएगा यह देख आ गया साउंड नहीं आया अभी आएगा तुझे इस घर में तो क्या इस गाउं में भी रहने की इजाजत नहीं देंगे यह पंचायत का फैसला है अरे जा रहे मेरा पुता कहीं नहीं जा यहां से आई का दूद है है पिया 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 क्यों कर रहे हो अब दस अंगुलियां बाकी है ना कोशल्य कोशल्य मैंने तो तुम्हें उस दिन ही माफ कर दिया तुमसे मिलने के लिए तुम्हारे फ्रेंड्स आया है कोई रानी प्रीथी आपने उनको देखा है क्या है मैं उनको बिठा तीया है वह तू फसकरी अभी दिदी में लोगों ने लगा दी है चुट्या कैसी बीत रही है अच्छी बीत रही है आऊ ना बाहर चलते हैं करते है वही में वही है अच्छी करने वाले ने कुछ किया औरいたनों वही वही बीज पढ़ा आते हो बता ना क्यों चुपकर नहीं हो मजाएगा सुनकर अभी उसकी क्या सुरूत है चलोड़ा बाहर चलके बात करते यह बाहर टाल रही है तूही बता ना अरे वो ट्रिपल फोर जीरो इसे देखते हैं उसके पास आकर खड़ा हो गया खड़ा हो के क्या पूछा बता है मैं वही हूँ जो चीटे उड़ाये बीना चला किया था तुम्हारा सूपर हीरो ओ पता है इन्हों ने ही हमें यहां बिठाया था कौन ही जना वह मैं बताता हूं अभी तक जो बात चल रही थी कार पार्टी जोल पार्टी और ट्रिपल फोर जीरो वह कोई और नहीं मैं ही ह हम लोगों को अर्चिंट काम याद आ गया हम तब ही जाने वाली थी है ना चलो हम चलते हैं हां यह कहावत तो सुनी है कि सफेद कववा उड़ता है लेकिन तुम क्या रही हो कि कववे के साथ बच्चा भी उड़ रहा है कैसे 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 मैं कभी जूट नहीं बोलती करें कोर्ण रुपाय के लिए भी नहीं हरी चंद्र क्यों प्योंत कोई कहें कि जुट बोलोगीया कुवे में कुदोगी तो मैं कुवे में कुचा यहां पास ही कुवे में बताओ कैसे कुदोगी मैं और irradi Lip दूचिषैन जैबम आसी लड़की मैंने पहले यह क्या है यह क्या है प्यार तो मैं तुमसे सच-बुच्का करती हूँ प्यार तो शेलिया रुको तो ऒख सच-बुच्च्छ को उडस प्यार थिए प्लीज, नश्डिक मताओ, नए नए नए, प्लीज, नए नए निकल्ले बेटा कि इसलिगा टेटाँ आंदके इस लोगाँ आंदके लोगाई में. कि याल जाओंगी अधोफिन आप्ना देरीक किन लोगाईए मेश्दारा आंदके लोगाः इसक्ताना है. लाडनार... झाल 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 चुम्मा है तेरा देना प्यारा सा चुम्मा होटों बर दे मुझे प्यारा सा चुम्मा तु भी देना मुझे एक प्यारा सा चुम्मा मुझे लगे अच्छा तेरा प्यारा चुम्मा देखे चुम्मा देखे चुम्मा बाहों में तु समा हाले हाले धीरे धीरे मुझ में तू बस जा मुझ को सनम है तुझ से ही फ्यार कहता है दिल मेरा ये बारवार आती है मुझ को शर्मो हया सनम आती है मुझ को शर्मो हया सनम चुम्मा है तेरा दे देना प्यारा सा चुम्मा होठों परते मुझे प्यारा सा चुम्मा तुने छुआ मुझे को जलने लगा खिल तेरे बिना में अधूरी हूँ सनम दिल में तेरे मैं पसा हूँ ऐ हम दम तुझ से मिली मैं खिलने लगी मैं आज कर ले पूरे अर्मा लेले हाथों में हाथ महर्वाद चुम्मा है तेरा देना प्यारा सा चुम्मा तुठों परते मुझे प्यारा सा चुम्मा तेरी चान मेरी चान हो जाए एक जाँ रातों को तू न सकाना जाने जा इस बारश में उफ ये आलम है इस बारश में उफ ये आलम बाले उमर में ताप्ष का आलम तेरे दिल में बत लाए जानम तू भी देना मुझे एक प्यारा सा चुम्मा मुझे लगे अच्छा तेरा प्यारा चुम्मा चुम्मा है तेरा देना प्यारा सा चुम्मा होटों परते मुझे प्यारा सा चुम्मा सुरेश क्या कर रहे हूं आज मदस्ट है इसलिए माँ को विश्च कर रहा हूं यह तुम्हारी माँ है कम से कम मा का फोटो तो है थो कि आगे से किसी बच्चे को अनात्म मत बनाना हूं इन फूलों को वहां रखो। दादा जी, दादा जी क्या बात है, घर एकदम सजा हुआ, कुछ कर रहे हैं क्या? प्रार्थना, क्यों? शुब ग्राहों की प्रार्थना, बेटा, इस गाउं को यंबतूर में फूलों के उच्छे मिले या न मिले, लेकिन हमारे घर में आसानी से मिल जाते हैं, फूलों की खुश्बू से पूरा घर मेहक उठता है, यहां का पूरा माहौल खुश्णुमा हो जाता है, सारे कारिया अच्छे धंग से हो इसलिए हम लोग फीतरों की पूजा करते हैं बेटा। ये है मेरी बेहन। इसका नाम विज्या लक्षमी है। 22 वर्ष की उमर तक स्वस्त रही। उसके बाद अचाना के एक दिन स्वर्ग सिधार गई। ये हमारी छोटी मा, इनका नाम सरस्वती है, कम उमर में ही, बिना ब्याह किये ही स्वर्ग चली गई। ये हमारे छोटे दादा की पत्नी है, इनका नाम मंदाकनी है, ये बहुत ही सुन्दर थी। मा, ये भी मेरी बेटी की जैसी है, क्यों हो बेटी कोशल्या, अब तो खूश हो ना। जलो कोशल्या, पूजा सुरू करने है, रिच्च, लाओ मात, इदा राओ, इदा राओ, लाओ मुझे दो आख क्यों भराई बेटा तुम्हारा कोई नहीं है यही सोच रहे हो न सारे दुखों का कारण मन ही होता है अगर अपसे कोई दुमसे पुछे कि तुम्हारा दादा कौन है तो तुम कह देना कि मैं हूँ आज से इन्हें संजे की मा कहकर मत बुलाओ मा कहकर बुलाओ इन्हें दादी कहकर बुलाओ कहो कि यह मेरी दादी है हाँ बेटा आज से यह सिर्फ संजे के ही नहीं तुम्हारे भी छोटे दादा है इस घर के सारे सदस्य तुम्हारे रिष्टेदार हैं, यह घर तुम्हारा है बेटा अब तो तुम्होश हो ना अब तुम्हारी माखी आत्मा को भी शान्ती मिल जाएगी यह शहर नहीं है, गाओं है हमारे परिवार के बारे में जान कर भी बड़ी हिम्मत देखाई तुम्हें हमारे घर में यह सब नहीं चलता है कहां से आये हो, किसलिए आये हो थोड़ा भी नहीं सोचा तुम्हें इससे भेजने का इंतजाम करो, उसे तयार होने को कहो अभी आधे गंटे के अंदर निकलना होगा उसके बाद अगर एक मिनट भी रुखे तो अच्छा वक्त निकल जाएगा उसी समय में कौसल्या के पिता से बात करके शगुन की थाली देनी है अधे जी मैं डर गई थी ना प्यार मुझे पसंद नहीं है यह बात सही है लेकिन अगर मेरी पोती प्यार करें तो यह मुझे पसंद है क्यों सुरेश डर गए थे क्या मैं तो मदा कर रहा था अरे भाईया आप हेलो सुरेश यहां कैसे आना हुआ फ्रेंट का गाउं है तृपति गुमने आया था आप यहां कैसे यहां पे एक काम से आया था यह गाड़ी विखने वाली थी इसका भाव करके ले ली गाड़ी के कीमत लगाई सावालाग रुपए मॉडल नाइंटी एट मॉडल है डिजल एंजन है नहीं पेट्रोल है चोटा मुटा काम बहुत है इसमें दो टायर भी खराब हैं इंजन ओके है सत्तर पच्छतर भी कीमत नहीं होगी इसकी और आप सावालाग रुपए लगा क्या आगए अरे ये क्या बोल रहे हो सुरेश इसके एडवांस दे चुका हूँ जाके एडवांस वापस ले आईए ये रावू तुझे अलग से बोलना पड़ेगा इसे उठा के वहां राख क्यों जो मालिक मैं तो इन्हें दे चुका हूँ तो फिर क्यों आया है किसी ने कहा भाव ब अगर आपको दे रही हूँ तो भाव कम करें लाओ पैसे दो ये लिजी मालिक लो तुम उसे फोकट में ही रख लो मुझे क्या फोकट में दे रहे हैं मैं भिखारी नहीं हो मैं तुम से साफ साफ कह रहा हूँ अगर तुमने फोकट में नहीं ली तो देखना इस गाड़ी का क्या हाल कर दूंगा क्या भाई ये कैसी बात कर रहे हैं वो बहुत गुश्य में थे आप परिशान मत होगे वो कुछ नहीं तोड़ने वाले क्यां ए कोशालिया तुम्हारे पिता जी आए है पिता जी आए है जी आए है जो जो ओऊ है को बढ़ आै है है मा है पिता जी नहीं आई कैसी हो गायतरी आओ कैसी हो ठीक हो चाचा जी आजा पिता जी आओ बेटा क्यूरी दादा के घर आके मा को भूल गई कैसी हो बेटी घर पर एक फोन भी नहीं कर सकती थी क्यों बेटी दामाद जी नहीं आए क्या नहीं पिता जी नहीं आए मुझे कहा रेडी हो जाओ दोनों साथ में चलेंगे बाहर गए थे किसी काम से पता नहीं वहां पर क्या हो गय मूड़ खराब है कह के लेट गहें मैंने पुछा क्या हुआ तो चुम ही जाओ मैंने आऊंगा हिल कैसी आता नहीं मा बेटी तुम्हारे पिता के मूड़ का कोई ठीका नहीं पता नहीं मुझे आप बताएंगे तुझे जरुरत हो तो ही फोन करके पूछ ले पिताजी में कौशी बोल रही हूं कैसी हो बेटी आप क्यों नहीं आये माँ पहुंचे की नहीं अभी आई है आप क्यों नहीं लड़का मुझे खेल रहा है बार बार वह उससा तकराता है क्या क्लू कुछ समझ भी नहीं आ रहा हूं क्या बात कर रहे हैं उसे तो तुम्हारे पिता जी नहीं कभी पैसों की परवाण की है क्या पिताजी वह लड़का ऐसा कहा रहा था चार लोगों के बीच मेरी हिस्दत उतार दी कौन है वह बेटी वह बैटी वह लड़का तो बस में था अधे उसे घुल कर दिना चाहिसी है चूड़ भार बार वह आपसे चंगड़ा करता है क्या दिमाग और उसों यह पागल है मैंने सोचा था कि मैं तुम से ये सब कुछ ना बता हूँ तुम चिंता मत करो चिंता की तो बात है न अरे सुनो ये सिताराम कभी भी पैसों के परवार नहीं करता अच्छो अच्छो को आग लगा दी उसने उसी के मूँपे कालिक मलके गया है वो देखो बैठी तुम खुश ठीके पिताजी त्यांसे देखो दादी इसका नाम है स्कीपिंग चलो एक बार कुदो क्या रे स्कीपिंग विपिंग छोड बाप से जगड़ा करके रोड पिखड़ा कर दिया क्या दादी तुम्हारी बॉड़ी को शेप देके माधवन के साथ तुम्हारा स्टेज शो लगी है कंटी के पानी के समस्य को हल करने के यहां कि यह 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 से यह डावड तो मुझे बहुत दिनों से था कलर कॉमिनेशन से पता चलता है क्या दादी अपनी फैमिली में प्रॉब्लम है क्या चुप रहो यह क्या हो रहा है पुछो क्या यह मैं कुछ कहना चाहता हूं कल रात को मेरे सपने में अचानक स्वामी जी आ गए मुझे किसी च अचानक यह स्वामी कैसे टपक पड़े उस चार एकर जमीन में मंदिर है बच्चों के पढ़ने का स्कूल है उसका क्या होगा पूछा था स्कूल को हटाने के लिए बोला है बस नहीं आएगी ऐसा का है और अगर यह नहीं करेंगे तो देव का अपमान होगा देव का अपम मैं कोई फैसला नहीं कर सकता खोई हुए लोटे और अचानक प्रकट हुए स्वामी के लिए मैं एक ही फैसला दूंगा बोलू सारे पंच सर्पंच के अरे कुछ भी हो मैं अभी करता हूं फैसला देखो सब लोग थोड़ा पीछे हट जाओ सर्पंच के लोटे को चुरा कर उसे स्वामी का नाम दे दिया आपने तो मेरे धन्दे को ही चोपट कर दिया गौर्मेंट जो अपंगो को साइकल देटी है ना वो साइकल इस साल तुझे मिलने वाली है वो ऐसे चोटे-चोटे बच्चों के भविश्य को ये सूपर हीरो अ संद्कॉणी के अरजुन सब ठीक है क्या हो गया क्या हो गया वालिक अपना कुटा मर जाएगा ऐसा लग रहा है अरे अर्जुन अर्जुन कौन कार से इसको उड़ा दिया माली किसने हुआ रहा है अर्जुन छोन अर्जुन पस्केश नहीं है अर्जुन पस्ट्स तर्जुन अर्जुन बाएगा। मैंने जान भूज कर कुछ नहीं किया कुट्था बीच में आ गया तुम बीच में आए तुम तुम ही बीच में तीसरी बार तुमने मेरी जिन्दगी में दखल दिया है मुझे देखकर तुम्हें हसी आती है हां मेरा गुस्सा तुम्हें मजाक लगता है गुस्सा दिला कर तुछ चाहता है कि मैं चिलाओ लेकिन मैं चिलाओंगा नहीं पलकी काट के रख दूँगा देखिए आप मुझे गलत समझा तुम गलत हो तुम गलत आत्मी हो तुम्हारी तो पता नहीं में क्या कटा लूगा चले जाओ चले जाओ कि अरे सब्सक्राइब का और ना रही है वो देखो सुरेश आगया उसे भी केक दो अचाना केक का क्या मामने वो एक परिक्षा में पास हुई है उसलिए लो केक ठाओ मालिक यह गाड़ी आपके सस्वराल में यह कैसे यह तुम क्या खहरे हो मालिक इसी गाड़ी दे तो अपने कुट्टे को उड़ाया था जब बखवास कर रहे हो मालिक मुझे अच्छी तरह याद है यही काला राग्ग यही 440 नंबर इसी गाड़ी के ड्राइवर ने अपने क कि एक खिलाओ यह खिलाओ नहीं तिफ्ट प्यार करना आता है खाओ तो शादी करवा देंगे खिलाओ खिलाओ नशर्मारा रहें तुम लेकर आई हो किसे घर में लाना है इतनी व्यकल नहीं है क्या कह रहे हो दमाजी क्या तुम इसे पहले से जानते हो वो अपने घर का महमान है यह महमान नहीं है शैतान है क्या कह रहे हो दमाजी उससे अभी के अभी यहां से बाहर निकाल दीजिए बस इतना ही सुरेश बोलो बेटा क्या हो गया था नहीं दादा जी उस दिन कारवाली बात कशलया को भी पता है तेरे एतनी सिंध्य की मेरी बेटी के नाम ले रूख जो ये दा माजी वह कुछ कहना चाहता है सुन दो लीजे कौशी बेटा नदे कि किसी ने मेरे अपनान क्या है यह वह यह वह जिसनी इस जिन्दिकी को नरक बना के रख दिया है आप तो कोई गलत थैमी हुई है यह तो बहुत अच्छा लड़का है अच्छा है और यह खूनी है पापी है कौशी बिटी अपने कुट्टे को चाहन बुशकर कार सोड़ा के बारा था इसने इस घर में आपकी मर्जी नहीं चल सकते उसे ठोड़ दीजिए मैं तो समझता था यह मेरा घर है आप लोग सब मेरे अपने हैं और मैं भी इस गलत फैमी में था कि मैं आपका हूँ हम आपके रिष्टेदार है हमने हमारी लड़की दी है आपको मर गई है समझ लिजिए सिर्फ इस कुट्टे की वज़े से बाइस साल के संबंदों पर अहीं मेरे लड़की रह सकती है अरे चल्ल बैटी तिनका तिनका करके आखिर तुने मेरे परिवार को भिखेरी दिया मैंने तो तुझे शैतान समझा था लेकिन तू तो उससे भी साथ है पिक्चर की लाइन में देखो नस्दीक कौल सी पिचर लगी है बाजू में अब्दुल गलाम की न्यूज आई है उससे नहीं पड़ोगे क्या वो कौन है टैस्ट्रू हाई एक पकेट कैंसर दो सुपर हीरो अमेरिका में कुई नौकरी लगवाओ ना है कहां तक पढ़ा है चौथी क्लास फेल शाबाश बिल गेट्स के घर में गेट खोलने का काम है जाएगा को करने दो तुझे एसके बहुत ज्यादा है वे इसके मतला सूपर खुजिली डाडी सिगरेट ए तुझे लात खानी है क्या क्यों डल क्यों मॉनिंग में जॉगिंग पर ने गई साइकल के पीछे मिठा दिया और लेके जाके गिरा दिया मेरी कमर तोड़ दी आज पेट दुख रहा है और खाना भी नहीं दे रहा है खाना खाना खाओगी तो नीद आ जाएगी फुली कार्बोहाइड्रेट मैंने तुम्हारे लिए डाइट फूड तयार किया है ज़र प और पैकेट में डाल कर भेज रहे हैं फुल प्रोटीन आज कल शेहर में औरतों को काम करने की ज़रूरत नहीं है जैसे ही खाना मांगते हैं कैलोक्स दूद में डाल के सामने रख देती है अब बुठे भी खाएंगे सब माइक लगा के बोलो सब लोगों को सुनाई देना च किया है उपर से देखो तो ऐसा लगता है जैसे बच्चों का मेला लगा हुआ है चुपराना नजर लग जाएगी उसे कुछ हो गया तो फिर से मां बनने वाली है अरे पापी गाड़ी में लोड़ है घर में भी लोड़ है फैमिली प्लैनिंग के बारे में कुछ पता नहीं यह क्या गवर्मेंट फैमिली प्लैनिंग के साधनों को मुफ्त में बाड़ बाड़ के परिशान हो गई है अरे जाओ भाई वही गवर्मेंट जरूरत मन साधन को यूज मत करो ऐसा कह रही है क्या तू सच कह रहा है आके है तो पढ़के देखना प्लास्टिक का उप्योग मत कीजिए वह अलग प्लास्टिक है यार अरे जाया हां हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स में सबसे पहले इन लोगों को सिक्षा दी जाया यार नहीं तो सो करोड़ जनसंक्या को एक हजार करोड़ बना देंगे यह लोग का दिमाग भी प्लास्टिक की तरह है इन्हें हम लो अच्छा उसकी डिलिवरी करने वाली तुम ही ना सिर्फ इनकी नहीं इनके सभी बच्चों की डिलिवरी मैंने अपने हाथ से करवाई है इस हाथ को में प्राइस देने वाला थोड़ा ऊपर करके दिखाओ अरे एसा मत करना यह कुछ भी कर सकता है चुपरे बुढ़िया त हे तुफ़ा जैसा काल बन के पोता है आया तुफ़ा जैसा काल बन के पोता है आया तुष मंडरेंगे मौत का बैगाम है लाया तुम उससे मिलने के लिए एक झाचल्या इसपास से मुझे बहुत कुछी हुई thank you थैंक्स तुम मुझे बुलना चाहिए सुरेश मेरे लिए परिवार के लिए इतना बड़ा अपमान सहा लिया तुमने उसके लिए मुझे ही थैंक्स बूलना चाहिए कौशल्या मैंने कोई गलती नहीं किया मुझे पता है सुरेश तुम कोई गलती नहीं कर सकते लेकिन तुम्हारे पिताजी मुझे गलत समझते थोड़ा सा धीरज रखो उनको कोई गलत फहमी हो गई है वो खुद ही समझ जाएंगे वो भी तुम्हारी तरह है सुरेश वो बहुत अच्छे है पता नहीं क्या हुआ शुरुवाद से ही तुम दोनों के बीच में सब कुछ कड़बड चल रहा है लेकिन मेरे पिताजी मेरे लिए अपना गुसा थूख देंगे मैं जो चीज़ चाहते हूँ उसके लिए कभी मना नहीं करते तुम देखना वो हम दोनों को स्विकार कर लेंगे लेकिन एक बात है सुरेश मुझे मेरे पिताजी भी चाहिए और तुम भी I love you Koshalya I love you Koshalya Sonatee, ये क्या है करदर हाँ? दर्मास खोलेए क्या, Bama? क्यों रहे? उससे प्लक्रियारी ना? उससे क्यों मिल लगाइसी? Sonatee, दर्मास खोलेएं Sonatee, Sonatee Pitaji, क्या है Pitaji, दर्मास खोलेए Hey Pitaji, Pitaji Pitaji, इसले एवाले? पिता जी बॉल कियारू, मैंसे फॉर करें जालो क्याूं पिता जी तरह माहिं नहीं बादो करूंगी जो आप करेंगे, पिताजी नहीं जो आप कहेंगे, मैं भाहि करोंगे, मैं आपकी हाथ जोड़ते हूँ पिताजी नहीं असाब्त करिये। नहीं पिताजी। भालिख पालिख ये क्या करना है आपके ये आपके आपके ये। पिताजी बसे गल्दी हो गई, आप मैं कभी गल्दी नहीं करूगी पिताजी, दया करके मुझे माफ कर दीजे पिताजी, जो आप कहेंगे मैं करूँगी, पिताजी, पिताजी, कहसम कहा के कहती हूँ, मैं उससे आप कभी नहीं मिलूगी पिताजी, पिताजी मुझे आपके ज़रूरत है पिताजी मेरे लिए आप इस बोलेंगे तो मैं मर जाओंगी मेरी की हुई गल्टी के लिए आप अपने आपको क्यों जला रहें मुझे जलाए मुझे जलाएं पिद्दा जी आप चुप हो जा बेटी, तु तो मेरी चान है प्यार गलत है, ऐसा मैं नहीं कहता, और मैं प्यार को रोकना भी नहीं जाता, लेकिन वो लड़का गलत है, वो लड़का बहुत गलत है, और जब प्यार करने वाला ही गलत होगा, तो प्यार गलत हो जाएगा न बेटी, भूल जहो से, भूल जहो से बेटी, पेपर में क्या छिपा है, देखें राधी, सरदार के सर को काटो, सरदार के सर को काट दिया है, तो सिर्फ दार ही मचेगा, तो बेटी, बेकर की बात कर दा है, हेज इदर अबे ए सब क्या बैल के गले में माला डाली है गमचाड यह क्या एलक्षन चीत क्या अरे इस उप्र शुबु ये वाट कट्टू है इसका मतलम को रोक ना जिन लोग के गले में ये माला है उनके लिए है ये खेल जो इस बैल को रोकेगा वही वीर कहलाएगा और इ हाँ, वही है वीर, जो करता है पल्टी, अभी तो ये सीधा साधा लग रहा है, पर खेल के वक्त कैसे ये इतना हिंसक हो जाता है, बैल को शराब पिला कर इसे पीछे लखड़ी से मारते हैं, बैल का खेल कोई मजाक नहीं है, शराब पिला के लड़ाओगे, मेन का गांधी को पता चलेगा तो पकड़ के ले जाएगी अच्छा मिलेगा तो देलेंगे इस बैल का मालिक गरीब है अपने परिवार का जीवन चलाना है उसे चोड़ दो भाया इसे बरसों से पाला है तभी ऐसा बैल बनता है जो इसे रोकता है वही कहलाता है वी जमाने में चलते हुए बै सारी चीजें अपनी जुबान बन कर ली तो आधी प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगी इससे बात करके कोई फाइदा नहीं है अपना खेल जरूरी है चालू रखो अपना खेल तुम लोगों को 70 mm की फिल्म दिखा के समझाएंगे तो भी नहीं समझने वाले हो 70 mm यह क्या है व चीट कैसे हो गया खेल में बैल ने इसे मार दिया इनकी अतड़िया बाहर निकल गई अब इन्हें हॉस्पिटल लेकर जा रहे हैं खेल खेल करके अपने भाई की बोटी बाहर निकाल दिये जाओ बेरे तुम्हारे भाई तुम्हारे बैक में कुछ डेंजर लाइट जल रह चाचाजी आये चाचाजी आने को कहिए कहिए ना लुमस्टे दामाची आये बैठिये बैठिये ना बोलिये क्या बात है क्या दामाची अज नभीयों से जैसे बात करते हैं वैसे फिर कैसे बात करते हैं जो बोलना है जल्दी बोलिये मुझे बाहर जाना है उस दिन जो हुआ उसे दिल में रखकर घर आना मत भूजाना भाईया ने शायद गुस्से में तुम्हें बहुत कुछ कह दिया दया करके उन्हें माफ कर देना हर साल हम लोग साथ मिलकर घर में ग्रहों की पूजा करते हैं इस साल भी वही पूजा करनी है आपको पूरे परिवार के साथ हमारे घर आना है मैं कोई कटपुतली नहीं हूँ सीता राम हूँ एक दफे जहां मना कर दिया वहां सिर्फ मेरी चपल जाती है मैं जा रहा हूं तुम क्यों रो रही हो आपको मुझे भरोसा नहीं है क्या बात करें यह कैसे हो सकता है कि मैं तुम पर भरोसा नहीं करूं अरे तुम तो मेरी लाडली हो सीता राम की लाडली बैटी मैं तुम पर भरोसा कैसे नहीं करूंगा तो फिर आप दादा जी के घर पर पूजा करने क्यों नहीं जाएंगे पोलिये उस बात का इससे क्या संबंद है बेटी वहां सुरेश है इसलिए आपने मना किया ना मैं आपकी बेटी हो पिताजी आपकी बेटी बन कर जाओंगी और वैसे ही वापस आओंगी हम लोग अगर वहां नहीं गए तो वो मुझे ही दोशी ठहराएंगे और यह दोश मुझसे परदाश नहीं होगा पिताजी अगर आपके मरजी होगी तो ही हम दादाजी के घर पुझा पाट करने चलेंगे वहां कौई भी हो मुझे उससे क्या फरक पड़ता है सही बोल रहे हो तुम वहां कोई भी कुत्ता रहे उससे हमें क्या वह हमारा घर है बेटी हमारे घर की पुजा है पूजा में हम जरूर जाएंगे जरूर है ससुर जी क्या फोल लगाओ दमाजी आगे आईये दमाद जी नमस्ति उस दिन जो कुछ हुआ उसके मैं हाँ किसी का दिल रखने के लिए नहीं आया है अपनी बेटी का दिल रखने के लिए आया हो आओ बेटी इस शहर को यह हुआ क्या कहीं राख है तो कहीं धुआ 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 क्यों कोई कुछ नहीं बोलता चुपचाप धुँए को क्यों छेलता हो गई परताश्त की अब इंतहा बुझे सिग्रेट पीडी दिखे जलती जहां पबलिक प्लेस पर सिग्रेट भी ना मना है उलंगन करने पर होगा जुर्माना धुम्रपान ना करें ना करने दें धुम लेकिन किस कीमत पर धुम्रपान महंगा पड़ता है धुम्रपान आपके लिए हानिकारक है और आपके चाने वालों के लिए भी धुम्रपान पड़ेगा महंगा drinking is injurious to health कॉष्चल दीदी सुरेश अंकल आपके लिए लेटर दिया है ए देखो दीदी आपके लेटर दिया है ए देखो दीदी आपके लेटर दिया है ए ए दायतरी पढ़े लिया सुरिश मुझे लेटर नहीं चाहिए खोल के पढ़ो को शल्या देखो सुरिश इतना सब होने के बाद भी मैं यहाँ वापस आऊँगी तुमसे मिलूँगी तुम्हारे पास खड़ियों के बात करूँगी हम लोग एक साथ मिलके तेरुपती में रहेंगे यह सपने में पे नहीं सोचा था भगवान की दुआ से हमें इतने से ही संदुष्टी करनी चाहिए सुरेश हम लोगों को इतने में ही खुश रहना चाहिए इससे आगे नहीं बढ़ना चाहिए हमें अपनों को नहीं भोलना चाहिए प्लीज ऐसे लेटर देना बात करना देखना यह सम्मत करो सुरेश हम एक दूसरे को प्यार करते हैं यह दिल में है इसके लिए लेटर लिखने या पढ़ने के सरुष नहीं मैंने क्या लिखाया पढ़तो लो कॉशल्या पैइना दूर यह कहने आयो और तुम बारबार लेटर पढ़ने के लिए कह रहे हो तुम्हारा प्यार क्या सिर्फ इस पेपर में छुपा हुआ है ठेक है तो मैं पढ़ लेती हूँ कॉशल्या तुम लोग तिरूपती आओगे या नहीं इस बासे मैं बहुत परिशान था लेकिन अब परिशानी दूर हो गई है आगे भी कभी परिशानी नहो इसलिए हम एक दूसरे को देखना और बात करना बंद कर देंगे हम लोग अलग तो रहेंगे लेकिन हसते हुए भाविश्य में हम अपना प्यार दिल में सहिच कर रखेंगे मेरे अश्कों की बारिश में है तू प्यार मेरे मेरे अश्कों की बारिश में है तू प्यार मेरे बूंदों से विखर गए है हम ओ प्यार मेरे जाने कहां खो गए बादलों जैसे बारिश की बूंदे हो विखर गई जैसे मिलते हैं सावन के महीने में ये बादल जैसे किसमत हम दोनों को एक दिन मिलवाएगी वैसे बनके तू साया मेरे प्यार है साथ मेरे मेरे अश्कों की बारिश में है तू प्यार मेरे जब से तेरा मुझ मिल नजारा ये दिल में जालिम अब नहीं है हमारा क्या मुझ को ये हुआ है ओ हम तम हो साजन ये तन ये मन मेरे बसम नहीं साजन तू ही मेरे है मन की चांदनी तुझ से है सारी मेरी खुशियां सब सजनी तेरी जुलफे है कितनी खुशनुमा धडकन में तुम ही तुम हो महरबं मन का मेत तुही से साजन साया है हर दम परचाई में बन के तेरी रहोंगी हर जनम मिलते हैं सावन के महीने में ये बादल जैसे किसमत हम दोनों को एक दिन मिलवाएगी वैसे बन के तु साया मेरे प्यार है साथ मेरे मेरे अश्कों की बारिश में है तु प्यार मेरे कर दो onze डे दूसे ले लेन का तुम्म कर दोग्ड़ी अवरी प्हार जाता हcakो कर दोustर ऋची मेरे तुम मेरे अल कर दो स्क्राद्ट प्यवर मेरे प्य मतर प्यार जाता है कर दो संबसर जिवरम मिर्जा, मिर्जा, तू कहा जा छुपा है तेरे बिन काला ये रात का अधेरा है मुझे आला होगा जब हम तुम मिलेंगे नजरों से नजरे मिलेंगी फूल खिलेंगे मेरी चा, मेरी चा, तुझे भूल नबाएंगे कहते हैं हम, तेरी जान में बस जाएंगे कन्ने, कन्ने, तेरी आँखों में रहेंगे कन्ने, कन्ने, तेरे दिल में बसेंगे इतने दिन ते दूर है मुझे से कब तू मिलेगा मिलते हैं सावन के महीने में ये बादल जैसे किसमत हम दोनों को एक दिन मिलवाएगी वैसे बनके तू साया मेरे प्यार है साथ मेरे मेरे अश्कों की बारिश में है तू प्यार मेरे जाने कहां खो गए बादलों जैते बारिश की बूने ओ बिखर गई जैते मिलते हैं सावन के महीने में ये बादल जैसे किसमत हम दोनों को एक दिन मिलवाएगी वैसे इसे जार पर शूट करो एसे शूट करोगी तो तुम्हें मुझे शम्शान ले जाकर जलाना होगा इस तरह से घुमा कर शूट करना अब सामने देखो क्या दिख रहा है एक जार की तहनी तहनी दिख रही है ये बगवान मुझे माफ कर दो इस गरीब किसान के लिए इसके सिवा कोई रास्ता नहीं है अब दूर रखके शूट करो अरे ये क्या पेड़ चिलाया दादी उसके नीचे एक लड़का खड़ा था भूल गई अर इसलिए कह रहा था देखके शूट करो चलो आओ देखते ये बगवान मुझे बचा है क्यों लिया अच्छा हुआ उसकी रची पर गोली लगी तुमने उससे बचालिया मुझे बचा क्यों लिया अरे तुम क्या करने जा cargo ये खाना नहीं है पूरे देखको खिलाने वाला के सानय येग्या क्या कह रहा था यह सारी धर्ति सूख कही है तो क्या हो गया कार की कीमत तो कम कर दिये ना कार से कीट नाशक नहीं आता मेरे दोस्त सोचने पर मजबूर कर दिया ओके मैं एक बात बोलता हूं क्यों तु किट नाशक के फिछे भाग रहा है पतल खाना गोबर ये सब उठाके साइड में रख दे गाए कुछ खाएगी तब तो गोबर देगी ना और जब हम कुछ खाएगे तब तो पतल या कुड़ा करकट में देगा ना अरे पापरे इसने प्रादी पैसे घूर के मत देख मेरा मूँ बन नहीं हो सकता सुनो सभी किसानो इधर आओ इधर आओ आओ आपने इस आर निगम की कहानी सुनो इतने कष्ट में होते हुए थोड़ा बहुत जो पैसा मिलता है वो बिना घर में दिये अकेले अपने उपर 65-70 रुपे रोज खच करता है यह अपने आपको सुधारने के बजाए अपने कुटुम परिवार को अनाद छोड़के गले में फासी का फंदा डालके मरना चाहता था बताएए यह कहां का न्याय है इतने सारे लोग तुम्हारे अपने हैं तुमने कभी अपनी परिशानी इन लोगों से बता गया है अगर तुम लोगोंने मिलकर एक साथ आवाज उठाई होती तो उसी समय अनेको नदिया एक हो गई होती लेकिन तुम लोग कभी एक जुट नहीं हो पाओगे ना जातिवात के चकर में धर्म के चकर में प्रफेशन के चकर में राजनीतिक पार्टियों के चकर में त सब छोड़कर इस साल बारिश नहीं आई यह कहके तुम लोगों ने अपने हातों से अपनी ऐसी हालत बना ली है इधर लाओ भाई अब निकाल इस फंदे को और फेक इसको है क्या है थोड़ी देर तक तेरी बैस सुनंगा सोचा था लेकिन तेरी बेवकूफ ही बरदाश्ट ने हुई मिस्टर सर पांच पहली बार तुने सही बोला ठीक है तो जहां थे वहीं सेटल हो जाओ हाँ जैसे तुने बाप को कमा कर दिया हो यहीं सेटल हो जाओंगा बेवक आसी से मरू या जहर पीकर मैंने दोनों चीज़े तैयार कर रखी थी जहर करवा होता है इसलिए उसमें कलर मिला था वो तुमने पी लिया बेटा अरे पापी यह बात इतनी देर से क्यों बोल रहा है अरे मेरे पेट पर पर मतले जाना अरे सबसे पहले अरे उस नेता जी का पोस्टर फाड़ो बे अब बक्वास मत करो बेवकूफ कहीं के पोस्टर फाड़ो अरे अरे इसी तरफ है लेकर चलो पोस्पिटल पर पोस्टर लगाते हैं इनके चलते तो इंसान मरी जाएगा रहे अरे बहुत अच्छा ही है कौन लाए इसे मैंने इसे जान भूज कर नहीं तोड़ा अब हाथ से छुटके यह नीचे गिर गया मैं सच कहता हूं नहीं पहले से ही वह आपको पसंद नहीं है और उसी नाराजगी में जान भूज कर उस फ्लावर पाड़ो नहीं तोड़ा यह सही है कि वह मुझे पसंद नहीं है लेकिन उसके लिए उसके लाएवे मटके को तोड़ने का नीचका मैं नहीं कर सकता हूं सिर्फ इतना कह देने से कि आपने तोड़ा है आप वोखला गये हो लेकिन सुरेश को दिन रात तू गलत तू गलत कहते रहते हो उससे क्या वह भूल जाएए जगणा मत बढ़ाएए भूल जाएए सब कुछ अब तो उससे छोड़ दो दामाद जी वह अच्छा लड़का है थोड़ा विचार करके तो देखो सोच लिया वो गलत ही है अगर आप लोगों को लगता है कि ये मटका मैंने जान बुझ कर तोड़ा है तो मुझे कोई परवार नहीं मेरी नजर में वो गलत था गलत है मेरी नहीं नहीं चासरा पर भालत है बुझ अँड़ पढ़ा मैं पर भालत है मारदो, मारदो मारओ, मारओ झाल झाल यह डाल रहे हैं अरे साथ यह तो हिंक है अरे चुटाप डाल रहे पूछ नहीं तो बताना डालना तो तरह क्या फरक बड़ता है अरे फूल चुनने जा रहा हूं रहे फूल चुनने हां लगता है आज बहुत बीजी हो आज कौन पूसने वला है बताना यार बताना आइटाम आइटाम यह नो कौन है यह हमारे गाओं के वॉलेंटियर्स हैं जब घोड़ों की रेस देखने के लिए जंता उत्सा में आगया जाती है तब यह लोग उन्हें डराखर तीशे डहकेलने की कोशिश करते हैं और जंता भी पीछे ठीक है पीछे कुआ है जाके धूगया जो ठीक है मां हाँ झाल जार पार टूजए तो दोड़ों का करतर दो कि पीछे के जड़िशए तूग फो जड़ी टूआ जो जड़िके बड़ों कि यह दॉआ के दू़िजख़ों के लिए दुब बड़ों के रेकार के रार्ण ज़ज़ियर्स बड़किए नवाइ जोड़ियर्स है आग पा बजाओ हुप हुप है लगा है लगके ला 끝 कि वह भूचर मैं वह भूह कि वह बहुत और आखठी कि वह मुरूण मैं वह भूचर बहा भा भर भर मह lijो रह करूअ लाय वाय झाल है व्लॉग हुआ anthropॉम लाँ हुआ लुआ हुआ पर millise, एक फर इस खर बहते खरी किए Codis पुष्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच्पूच यहां क्या गुण्यकर्दी हो रही है क्या हो रहा है यहां पर कोई मुझे बताता है क्यों नहीं क्या हो रहा था है यहां पर जब आपको इस बारे में कुछ पता रहा था भले ही आपका हमारा जगड़ा है तो क्या हुआ यह गलत बात कैसे बोल सकता है जब मैंने इसको रोकनी की कोशिश की तो इसने बोला मैं बोलूंगा मैंने बोला तू बोलेगा तो मैं मारूंगा फिर इसने मुझे पर हाथ उठाया मैं भी चुप कैसे रहता मैंने भ कुछ कहा होगा वो इस गान के बहुत बढ़े आदमी है उसके बाद करने का कोई फायदा नहीं मार कर खतम करो इसको अले रुको बेका अले चोड़ो मेरी बात सुणयों हटो रुको बात करते करते तुम लोगोंने हाठ अपईशुरू कर दी फिर यहां मेरे रहने के प्रधान है उसने इनके बारे में गलत को यह बात सही क्या है उसने घलत किया होगा उसके किये कि मैं माफी मांगता हूं माफ कर दो माफ कर दो माफ कर दो भाई मालिक जाने दीजे अब बात बढ़ाने का कोई फाइदा नहीं है अजाने में हो गया होगा आपको माफी मांगनी की जरूरत नहीं है छोड़ दीजे चलो चलो सब्सक्राइब जा अरे किसी को तो सुकून से रहने दो प्राब्लम लेके चले आते हो जा निकला मुझसे शपाने के कोई जरूत नहीं सुरेश कभी इसी के बारे में गलत नहीं बोल सकता सुरेश का जूटा नाम लेंगे कुछ नहीं बता मुझे सच बता मैंने तुझे अपनी कोग की जनम दिया है तेरे बारे में मैं सब जानती हूँ मुझसे कुछ मच्छी मा बता बोलते क्यों नहीं बोले के की नहीं बोल ना रे बोल देखो मा वह पनीश का लड़का उसने पिताजी से पुराने जगड़े की वज़े से ऐसा किया है वाँ यह सब को बता चला दो हमारे बद्दा में होगी इसलिए सुरेश ने चिपा दिया बंदिर के लोगों ने होगी कच्छाने बगैर सुरेश को मारा मा अज तो यह विंति करता हूं मालिक अपनी बेटी के खातिर इसे छोड़ दीजे मालिक इसे छोड़ दीजे मालिक छोड़ दीजे चल माफी मांग पैर पकड़कर माफी मांग नई रहने दीजे जो हो गया नई रहने दू और सुनो इस कुथ ने जो गलती की उसकी सजा मेंने बेरीक गलती कोई मैंने माफी मांग ली इसलिए यह मत समझदा है कि मैं सब कुछ भूल गया हूँ तो गलत है मैंने कागस पर नहीं दिल में लिख लिया है और जो लिखा है वो अमिठ है और वो मर्थे दम तक नहीं मिठेगा इस बात को तुम याद रखने हैं आप कैसे हो पहले जैसा ही यह कितने उंगलिया है यह क्या यह तो दो उंगलिया है तुम एक क्यों बोल रहे हो मुझे सब कुछ आधा हदा दिक रहा है सिस्टर क्या कह रहे हैं आप आपकी राइट आका ओप्रेशन किया है क्या ओप्रेशन कर दिया मैं जहर पीके पेट दर्द के लिए एडमिट हुआ था और आप लोगों ने आप लोगों ने मेरी आँक का ओप्रेशन कर दिया नर्स मेरी आँक में परेशानी थी तुम लोगों ने पेट का ओप्रेशन कर दिया सारी सर एक चोटी सी गलती हो तो ने तो इस कानिया से पकड़वा दूगी बेज जलती कर दी नहीं छड़ूगा नहीं छड़ूगा अरे मुलबे क्यों मार रहा है थर्मा मीटा नंदर चला गया तो निखल डॉक्टर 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 राजू एंबी बीएस एफ रसी एस लंडन येस वाट कैना डू फ़र यू मेरी आख में आप अल्रेडी डू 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 कर चुके हो डॉक्टर क्यों डॉक्टर पेट दर्द के लिए एड्मिट हुआ तो तो मेरी आख का ओपरेशन क्यों कर दिया डॉक्टर डॉक्टर आप प्लस्ट बोलकर अजश्ट किया अब एक आख रखकर एड्ज़स्ट कीजिए लो डॉक्टर क्या तुम एक ही पैर से एड्ज़स्ट कर सकते हो आईसा क्यों पूछ रहे हो बस ऐसे ही पूछ रहा हूँ एड़जस्ट कर लोगे क्या अपकर अपकर घबराने की कोई बात नहीं है एक ये डॉक्टर को सला देके आ रहा हूं क्या दादी ये काला अदमी बैठा है वो डैडी है ना मेरे बेटे तुम्हारी एक कांख जाने से तुमने सौन आखे खोल दी और मैं भी बदल गया मैंने अपना सब कुछ अज रात एक बजे मुद्नी बाई की नो टेंकी होने वाली है जिसे देखने के लिए लोग दूर-दूर के गाउं से आ रहे हैं बुद्धी बाई के सेक्सी डांस करके ओडर लेने के लिए चला रहा है तुझे एक भी ओडर मिलने वाला नहीं है चलो हम दूसरी देखा चलते हैं वो मेरी फूटी आख निभाएगा तो चलो फिर पत्ता खेलते हैं रहे वो बुद्धी खराब करती है ट्रिपल एक स्रम लेकर आया हो चलके एक पैग मारते हैं अब हो शरीर का नशा है फिर कोई दूसरा नशा बता इस यूप पूरी में मैं जिसका इंतजार कराऊ ना उसने अगर देख लिया तो आख को नशा और अगर हस दी तो कान को नशा और छुए तो 1000 वोल्ट का करन ऐसा कौन है वो सेक् मैं जुए गुए एवर धर गुए एवर एवर एपयो लेकर दे दिल्स वोल्ट का कर दो जुए थावर। सुसु संधरी संतु जरा पास मेरे आजा दे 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 ना मुझे चुमा एक प्यारा मुझे चुमा एक प्यारा भी। मादा पाला नार्मदाना जलसा अल्वा गोड़ का बंदा पॉसा मचा वसने के वेलबर फानाई सा डारबा डालसा जी पोगु मडी अमसा नकरे दिखाती ऐसे बलकाती जैसे चले कोई ना गिन मैं हुए के पिजली शोला जवानी बदले लूगी तूझसे गिन गिन गिर्जा तुम मुझे पर ऐसे जैसे गिर्दी है पिजली सुन्ने ओ प्यासे भवरे मेरू दीवानी तितली तो यह लो प्यासे को कि एंग में यनी मामी तो दी कर दूंगा तुझी गोई कि दिन मैं पेन दीवाना कर हमते ना दानी दू ना हो ना दिवाना ना कर तो इससे ना दानी दूना हो ना दिवाना आगाला देली गारा, ताहिं देली गारा आगाला देली गारा, ताहिं देली गारा जब लड़की वाले पहली बार लड़की को देखने आते हैं, तो एक माँ को बहुत खुशी होती है, पर यहां तो सब उल्टा ही है, लाओ माँ फूल दो हाँ, ऐसे अचानक से किसी को भी लाकर हॉल में बिठा दिया, अब हम कर भी क्या सकते हैं, लो इसमें कॉफी डाल दो जैसा मैंने सुचा वैसा नहीं हुआ, भाहिया अपनी जित के आगे नहीं जुके, बेचारी कॉशल, न जी सकती है, न मर सकती है, तड़प रही है, इसे देखकर तो मुझे धरस आता है, यह लो बेटी, पकड़ो, किसी को भी पसंद नहीं है, पर उनको जाके कौन समझाए कौन रोकेगा यह सब, मेरे ही तक दिर फुटी है, घूम रहे, क्या कर सकते हैं हम, जाओ, वहां जाके खड़ी हो जाओ, सब ठीक है, आओ बेटी, रखो, आशिरवाद लो इन से, सुखे रहो बेटी, सुखे रहो बेटी, मा तुम जाके बोलो न, कमसे क्यासे बोलो जाओ, आपकी लड़की को देखर लगता है, आपने अच्छी परविश की है, एक ही बेटी है मेरी, बहुत प्यार से पाला, आप लीजिए न, लड़के को भी लाए होते तो बहुत अच्छा होता, सब कुछ आज ही तय हो जाता न, देखिए, कौशली अब हमारे घर की बहु है, मैं ही ने छोड़के आता हूँ, अरे रे, कोई खास बात है, क्या अच्छानक, बहुत ही खास बात है, आपके पोती को शल्या का रिष्टा अपने बेटे से करके आ रहे हैं, आप खुश है ना, और ये कौन है, इससे प्रमिला तिरुपति घुमाने के लिए लाई है, हमार आप, ठीक है, गाड़ी में लड़किया आ है, गाड़ी को सही सलामत पहुचा देना, जाओ जाओ, अब मैं चलता हूँ, अरे जाओ जाओ, बहुत बाती करते हों ते, अरे जाओ मुल्य ल // 시द्व // मल्यकों सूरिष कउषलिया के सetr से बात कर रहा है वो उनसे अराप्षनाप बात कर रहा होगा उसके सब कुछ बता दिया होगा तो अगर लडके के घरवाले अपनी बाथ से बूख कर गए तब मैं उन्हें बताऊंगा तब उन्हें बताऊंगा किस सीताराम क्या है बैठी बैठी नमस्ते बैठी तो फिर तारिक तै कर ली ना नहीं हम लोग कुछ और सोचते हैं भगवान कुछ और कर देते मैं कुछ समझा नहीं लगता है हमारी किस्मत में आपकी बेटी को अपनी बहु बनाना नहीं लिखा हुआ है कारण हर बाप को प्यार के आगे जुकना पड़ता है मैं जानता था कि मैं जानता था कि आप यहीं बोलने वाले हैं बलाओ उस लड़के को यही है न जिसने मेरी लड़की के बारे में आप शनाप बोलकर आपके मन को बदला है क्या बात कर रहे हैं आप फालतू में आप शनाप बोलने जा रहे हैं तो फिर क्या तुम दोनों एक दोसरे से मिले नहीं एक दोसरे से बात नहीं की हमने बात की ये बात सच है, लेकिन जो सोच रहे वो नहीं, उसने आप लोगों के बारे में ऐसा कुछ भी नहीं बोला है तो घलत हो, आप गुस्सा क्यों करने मुझे समझ में नहीं आ रहा है। कि हम उसकी शादी उसी से करेंगे, मुझे अपनी खुशी से ज़्यादा अपने बच्चों की खुशी प्यारी है। मैं सौगन दखा के कहता हूँ कि इस लड़के का इस सारे मामले में कोई लिना देना नहीं है। मैं तुम्हें साफ कह देता हूँ कोईशल्या की शादी तुम जहां करना चाहते हो वहां उखुश नहीं रहेगी। भलाई इस ही में है कि जिससे वो प्यार करती है उसके साथ ही उसके शादी कर दी जाए। यही मेरी इच्छा है। इस यूग में जहां अपनी गलती दूसरों पर थोपी जाती है। इस यूग में तुम्हारी बेटी कोईशल्या काप मानना हो जाए इसलिए चुप चाप सब कुछ सहन कर लिया। पूरे गांवालों की तोहुमरत उसने सही और मुझे एक शब्द भी ने कहा। क्या तुम्हें उसका यही बड़ापन गलत लगा है। ताबाजी तुम तो कह रहे थे कि अपनी लड़की से बहुत प्यार करते हो। अब क्या हुआ कितने चाव से रिष्टा तैक्या और वो रिष्टा चुक्रा के चले गए। अब कहा से दूसरा ढूला ढूंडोंगे और कैसे ढूंडोंगे। आप गलत कर रहे हैं भाया। सुरेश से बदला लेने की चाहत में काउशला से बदला ले रहे हैं। कुछ हो गया तो फिर बच्चे चली जाएगी मां भी चली जाएगी और यह सब देखने के लिए हम इसे कोई नहीं जी पाएगा भाया। तुमसे हाथ जोड़कर कहता हूँ अकेले कांत में तुम चांती से बैठ कर सोचना क्या सही है क्या गलत क्या खराब है क्या अच्छा तुम्हारी अंतरात्मा से पूछ कर फिर फैसला करना बेटा। मेरे उस ससुराल में उस लड़के का क्या नम है सुरीश है उसे कहों मुझसे आके बिले। आयसरीश बाए आयसरीश बात आयसरीश बात आयसरीश है कि मैंने पढ़ाय लिखाए नहीं कि मुझे बात घुमा करने के आदत नहीं है दिल में जो रहता है तुरंट बोल देता हूं पता नहीं क्यों मुझे अभी भी ऐसा लग रहा है कि उस सम्मंद को तुन नहीं ठोड़ा होगा नईयए सच नहीं है मैंने लग रहा है और जो बात मेरे दिल पर लग जाती वो कभी नहीं मिटटी मेरे आखरी सास तक वो नहीं मिटेगी आप मुझे गलस समझ रहे हैं मैं ऐसा बिलकुल नहीं हम तु कि तुम एक घर में तिरुपती गोमने के लिया है और यम्रबी बात में प्वसाए और वह लड़की भी तुम्हारी बात्म में आ गई लेकिन उसके बाप को फसंद नहीं आया उसने उसे बुलाकर कहा कि यह लड़का सही नहीं है तो वह लड़की मान गई मेरे मना करने के बाद उसने कभी तुमसे बात की नहीं की नहीं की नहीं की ना तो तुम्हें क्या करना चाहिए था इजट से बोरिया विस्तर बांध कर घर से निकल जाना चाहिए था अपने गाउं चले जाना चाहिए था लेकिन तुमने तो वहीं पर उसी घर में अपना डेरा जमा लिया शर्मानी चाहिए तुम्हें मेरी बात सुनों उसके साथ मैं तेरी शादी करवाने वाला नहीं हूँ कम से कम इस जन में तो नहीं और अगले सौ जन्मों में भी नहीं करूगा मैं अपनी लड़की से तेरी शादी अप मुझे पसंदष्ण के नहीं करते मैंने कौन सी गल्ती किये दोश क्या है मेरा में सांप और नेवले की लडाई में कौन दोशी कोई भी नहीं तो क्या कारण है दुश्मनी का कुछ भी नहीं नहीं फिर भी नियुक्ति शांप को मार देता अर उसी को भौज़नन कखा लेता है तो यहां पर मैं नियोलाहर तुछ साप है दुश्मनी हमारी कायम रहेगी मैं मेरे बिल में रहू और तू अपने बिल में को आप यह एक ऐसे अकेले इनसान है जिनको मैं पसंद मुझे भी पसंद नहीं आने वाला तू पहला ही आद्मी है ठीक है तु अच्छा है यह मैंने समझ लिया गाउं में भी तु सबको पसंद है मैं अपनी लड़की की खुशी के लिए तुससे ये बात कह रहा हूं माल ले कि अपनी बेटी की खुशी के लिए उससे तेरी शादी भी कर दो शादी के बाद मैं उसके बगार नहीं जी पा लेकिन यह सब होने वाला नहीं है प्रिश्टा क्या होता है उसके खुश्मू क्या होती है यहां इसे पहले नहीं जानता था अब जाके तो इसका महत्वा समझने लगा हूँ सच होगा यह नहीं मैं नहीं जानता लेकिन एक बात आपसे कहना चाहता हूँ मैं क्या करूँ कि आप मुझे पसंद करें एक बार कहके तो देखिए मैं जरूर करूँगा यकिन कीजिए आप जो कुछ भी कहेंगे मैं वह करूँगा अपनी जान दे दे जान दे जान दे तो यही कहा न जान दे देख लिए बोलने वाला वह कौन होता है कोई किसी को जान देने के लिए कैसे कह सकता है कौन कब मरेगा यह किसको पता है जान दे तो कहने वाले कि जान कब चली जाए किसे पता है यह क्या कह रहे है ऐसी आशुम बाते नहीं करते वह हमारे दामाद जी पहले वह इ कारण मैं ही हूँ अगर अब भी मैं यहां पर रुका तो खुद को माफ नहीं कर पाऊंगा इसलिए जा रहा हूँ कि मुझे रोकने की कोशिश मत करना दाद जी प्लीज सुनिये जी हमने क्या सोचा था और यह सब क्या हो गया उसके लिए हम क्या कर सकते हैं सुरेश के उपर उसके बाप का जो गुस्सा है वो सही है कोशल्या के लिए उसके बाप के दिल में जो प्यार है वो सही है सुरेश के पास भी एक दिल है उसके अर्मानों को लोग नहीं समझ पाए उसमें हम क्या कर सकते हैं तुम्हारी शादी करके बहुत ही खुशी के साथ पती पत्मी बना कर तुम्हें और कौशल्या को भेजने के लिए सोचा था बेटा लेकिन भगवान ने वो हक नहीं दिया बेटा इस बुढ़े को माप कर देना बेटा क्यों अपना दिल दुखा रहे हैं दादाजी कोई भी तो नहीं था मेरा दादा दादी बनके इतना सब कुछ दिया है कितना प्यार दिया है मुझे दादाजी मैं अभी तो जा रहा हूँ लेकिन वापस आऊंगा हर बार तिरूपती पर चाहे कोई आए चाहे ना आए लेकिन मैं जरूर आऊंगा दादाजी सुरेश मैं टिकट लेका राता हो वहाँ पर ट्रेन आएगी तुम मेरा वेट करना अपनी जान दे ले है अपनी जान दे ले है अपनी जान दे दे हुआ हुआ परण पॉच्चान झाराए शचाराए रिखला, याराए जी माराए जौचान खॉचान! झाल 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 झाल